हेलो बच्चों O2n digital education में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं Naveen Bhati, आपका मैथ टीचर। बच्चों, हमने स्टार्ट किया था ट्वेल्थ क्लास का chapter number one, relation and function, जिसको हिंदी में बोलते हैं संबंध एवं फलन, जिसका हमने संपूर्ण बेसिक पार्ट कंप्लीट करा दिया था और Exercise के भी कुछ क्वेश्चन कराए थे, कुछ उदाहरण भी कराए थे। Exercise के जो बचे हुए क्वेश्चन को हम इस वीडियो में सॉल्व कराते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं। तो इसी तरीका से बच्चों हमारे यूट्यूब चैनल में आप बने रहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, तो बच्चों लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू तक कंप्लीट करा दिया था, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री से। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, जांच कीजिए कि क्या समुच्चय one two three four five six तक दे रखा है, जिसमें हमें समुच्चय, इसको हम क्या लेके चलते हैं समुच्चय को, ए। तो ए हमारा इतना दे रखा है, तो ए में हमें एक संबंध आर दे रखा है, आर में एलिमेंट है बच्चों ए कॉमा बी, और वो जो ए कॉमा बी है उसकी कुछ कंडीशन दे रखी है। आपको दो ही, इन क्वेश्चनों में आपको दो ही बातों पर ध्यान देना है कि आपको समुच्चय कैसा दे रखा है और उसके सापेक्ष जो संबंध दिया रहेगा वो किस टाइप से है। तो हमें समुच्चय ए दे रखा है और उसमें संबंध आपको दे रखा है ए कॉमा बी, और ए और बी में जो संबंध दे रखा है वो है आपका B is equal to A plus one. ठीक है बच्चों, तो दो ही बातों पे ध्यान देना है, तो आपका आधा सवाल तो यहीं पे सॉल्व हो जाता है। अब देखिए उसके बाद में द्वारा परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य, सम्मित या संक्रामक है। तो तीनों को बताना, पिछले क्वेश्चनों में भी हमने यही चेक किया था कि भाई कौन सम्मित है, कौन स्वतुल्य है, कौन संक्रामक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे सॉल्यूशन ए हमें दे रखा है one two three four five और सिक्स। अब यहाँ पे आर निकालेंगे हम। अब आर निकालने के लिए ए और बी में हमारे इस टाइप के एलिमेंट आएंगे ए कॉमा बी, जो इस कंडीशन को सॉल्व मतलब सेटिस्फाई करेंगे B is equal to A plus one. A comma B type के एलिमेंट आएंगे और कंडीशन को इसको सेटिस्फाई करेंगे, तभी हमारे किस में आएंगे वो आर में। तो यहाँ पे ये जो फॉर्मेट होती है ये समुच्चय निर्माण रूप में होती है। किसमें होती है बच्चों? समुच्चय निर्माण रूप में। तो कोशिश करें, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें करो कि उसे हम रोजडर रूप में ले आए। तो रोजडर रूप में देखिए यहाँ से ए और बी के जो मान होते हैं, ए और बी जो भी ये एलिमेंट आएंगे वो किस से आते हैं, ए से बिलोंग कर रहे हैं, ए से। तो ए का पहला मान कितना हो सकता है, वन। जब ए का मान वन होगा ए का मान वन होगा तो वन इधर रखोगे तो वन प्लस वन बी का मान कितना होगा? टू। इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी आप ए का मान लोगे बी का मान कितना? एक ज़्यादा मिलेगा आपको, एक ज़्यादा। तो यहाँ पे आप निकालना चाहो इनके मान निकाल लो, या फिर ये तो बहुत इजी है, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। यदि ए का मान वन है तो बी का मान कितना आ जाएगा? टू। ए का मान टू लोगे तो बी का मान कितना आएगा? थ्री। ए का मान थ्री लोगे बी का मान कितना आएगा? फोर। ए का मान फोर लोगे तो बी का मान कितना आएगा? फाइव। ए का मान फाइव लोगे बी का मान कितना आएगा? सिक्स। अब यहीं पर रुक जाइए। यदि हम बच्चों ए का मान लास्ट में कितना ले सकते हैं? सिक्स। यदि मैं ए का मान कितना ले लेता हूँ? सिक्स। तो ये तो बिलोंग करेगा किसमें? ए में बिलोंग कर रहा है तो ले भी सकते हैं। बट हमें ये देखना है कि ए का मान सिक्स लेने पर क्या बी का मान भी आर में आ सकता है या नहीं। तो यहाँ पे जब बी का मान निकालोगे तो सिक्स प्लस कितना आएगा? वन सेवन, जो कि हमारा ए में नहीं है। इसका मतलब ये वाला क्रमित युग six comma seven not belong करेगा किसमें बच्चों? आर में। तो इसका मतलब आ ए का मान कितना हो सकता है हमारा? फाइव। और उस कंडीशन में बी का मान कितना हो सकता है? सिक्स। तो हमारा आर का मान आ गया। अब हमें इसमें चेक करना है स्वतुल्य। स्वतुल्य मतलब रिफ्लेक्सिव। अब आपको देखने से ही बनना होगा सवाल कि ये हमारा रिफ्लेक्सिव तो नहीं है, क्योंकि रिफ्लेक्सिव में हमें क्या करना है कि जितने भी हमारे समुच्चय में एलिमेंट होते हैं, प्रत्येक एलिमेंट का खुद से एक संबंध होना चाहिए। जैसे कि वन कॉमा वन होना चाहिए, two comma two, three comma three. अब यहाँ पे देखिए इसमें तो कोई भी नहीं है। अब इसे कैसे शो करोगे कि ये स्वतुल्य नहीं है? लिखने का तरीका ये होता है, क्योंकि वन बिलोंग कर रहा है ए में, there implies one comma one not belong करेगा किसमें? आर में। नॉट बिलोंग कर रहा है आर में, क्योंकि वन कॉमा वन हमारा है आर में नहीं है। अतः यह, अतः आर स्वतुल्य नहीं है। तो हमारा आर स्वतुल्य नहीं आया, रिफ्लेक्सिव नहीं आया। इसके बाद में हम जाँच करेंगे कि ये हमारा सिमेट्रिक, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, सममित, सममित के लिए चेक करना है कि सममित है या नहीं है। एक बार आप ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद में हम स्टार्ट करते हैं।
अब हम सममित के बारे में जाँच करते हैं कि ये सममित है या नहीं है। तो सममित के लिए आर, आर तो हमें चाहिए ही। आर कितना आया था हमारा? One two two three three four four five, एक ज्यादा आएगा फाइव कॉमा सिक्स। तो यहाँ पे और ए आपको पता ही है, ए इज इक्वल टू कितना है? One two three four five और सिक्स। ठीक है बच्चों, अब सममित में हमें क्या चेक करना है कि यदि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है किसमें? आर में। यदि कोई भी एलिमेंट आर का है, प्रत्येक एलिमेंट चेक करना है आपको, जो भी एलिमेंट आर में होगा उसका उल्टा जो दूसरा घटक है उसे पहले लिख दो, पहले वाले को बाद में। बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए किसमें? आर में। यदि सारे एलिमेंटों के लिए या सारे अवयवों के लिए ये कंडीशन फॉलो होती है तो हमारा जो आर है वो क्या कहलाएगा? सिमेट्रिक या सममित। तो देखिए पहला ही एलिमेंट हम उठाते हैं, चूंकि वन कॉमा टू बिलोंग कर रहा है आर में, वन कॉमा टू बिलोंग कर रहा है आर में, परंतु या ऐसे भी लिख सकते हो, परंतु टू कॉमा वन जब नहीं बिलोंग कर रहा है, हमें पता है उल्टा इसका नहीं है, टू कॉमा वन नहीं है, नॉट बिलोंग करेगा किसमें? आर में। नॉट बिलोंग कर रहा है आर में। अब सारे एलिमेंट बिलोंग मतलब इस, इस कंडीशन को फॉलो कर दे, यदि एक भी फॉलो नहीं करती तो हमारा क्या होता? सममित नहीं होता। बट इसमें तो पहला ही नहीं है, दूसरा चेक करोगे नहीं होगा। और वैसे भी पता है ये एलिमेंट बी ए से क्या होगा, एक ज्यादा उल्टा, तो वो तो कम होगा, ज्यादा थोड़ी होगा। तो बाकी रोस्टर रूप में है तो क्वेश्चन सॉल्व भी कर सकते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, दिखाना चाहो और भी, चूंकि टू कॉमा थ्री बच्चों बिलोंग कर रहा है किसमें? आर में, परंतु थ्री कॉमा टू भी नॉट बिलोंग करेगा आर में। अब यहीं पे हम लिख देंगे अतः आर सममित संबंध नहीं है, सममित संबंध नहीं है। तो हमने देखा कि हमारा जो आर है ना स्वतुल्य है ना सममित। अब बात करते हैं थर्ड में, संक्रामक, जिसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव तो इसकी कंडीशन आपको पता होनी चाहिए। प्रीवियस वीडियो में हमने बच्चों इसका बेसिक कॉन्सेप्ट जितना भी कि भाई ट्रांजिटिव कैसे होता है, सिमेट्रिक कैसे होता है, रिफ्लेक्सिव कैसे होता है, वो सब बता दिया था। अब चेक करते हैं हम तीसरी कंडीशन को। थर्ड में देखिए, आर को रहने दीजिए, कंडीशन मैं एक बार ऊपर लिख रहा हूं। संक्रामक के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए?
संक्रामक की कंडीशन, यदि ए कॉमा बी बिलोंग करेगा किसमें, आर में, तथा पहला जो स्वतुल्य होता है उसमें समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का खुद से संबंध निकालना है, तो पहले एलिमेंट वहाँ से लिया जाता है पहली में। दूसरे में क्या होता है कि एक एलिमेंट किससे लिया जाता है, आर से, उसका उल्टा देखा जाता है। तीसरी कंडीशन में क्या होता है कि हमको दो एलिमेंट ऐसे देखने हैं, किसमें से देखने हैं, आर में से, इस बात पे ध्यान देना है। तो पहला एलिमेंट यदि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर में, तो दूसरा एलिमेंट बी से स्टार्ट होना चाहिए, तो बी कॉमा सी भी बिलोंग कर रहेगा आर में। यदि मिलेंगे तो इसे चेक करेंगे, यदि नहीं मिलते तो वो वहाँ पे संक्रामक होता ही होता है। या अब यदि इस टाइप के मिल जाते तो हमको चेक करना है ए कॉमा सी भी बिलोंग करेगा आर में। ये हमारी संक्रामक की कंडीशन थी। अब देखिए हमें यहाँ पे यहीं पे मिल रहा है, पहला एलिमेंट दो पे खत्म हो रहा है तो ये दो से स्टार्ट हो रहा है, तो पहले इन्हें चेक कर लीजिए, क्योंकि वन कॉमा टू बिलोंग कर रहा है आर में, तथा अब इसके साथ में वही एलिमेंट लेना है जो दो से स्टार्ट होता है, तो दो से स्टार्ट होने वाला ओनली एक ही एलिमेंट है आपके सामने है, कितना है टू कॉमा थ्री, तो यहाँ पे लिखोगे तथा टू कॉमा थ्री भी बिलोंग करेगा आर में, करेगा नहीं या है ही वहाँ पे, हमें चेक नहीं करना, हमें चेक तो कौन सा करना है, अब जो तीसरा एलिमेंट आएगा जो सेम है वो कट जाएँगे, वन कॉमा थ्री बिलोंग करना चाहिए आर में। अब इसको आपको चेक करना है कि ये आर में है या नहीं है, तो वन कॉमा थ्री देखिए बच्चों है कहीं पे भी, देखिए कहीं छुप तो नहीं रहा, नहीं है ना, क्योंकि देखने में कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास में पाँच एलिमेंट है, बहुत जल्दी पता चल जाएगी है या नहीं है, तो हमें पता है ये नहीं है, अतः बाकी चेक करने की हमें कोई जरूरत नहीं है। यदि ये होता फिर अगले को चेक करते, फिर उससे अगले को चेक करते, बट यहाँ पे है ही नहीं, तो यहाँ पे लिख दोगे अतः आर संक्रामक संबंध नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा ये जो आर है ना तो ये स्वतुल्य आया, ना सममित आया, ना संक्रामक, तीनों ही इसमें क्या हो गया, फेल हो गया। ठीक है, तो लास्ट में तीनों तीनों को एक साथ लिख दोगे, अतः आर न तो स्वतुल्य है, ना सममित है, ना संक्रामक है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल इजी, बिल्कुल इजी, और ऐसा नहीं है कि पेपर में नहीं आता, आ जाता है क्वेश्चन, इजी हो या थोड़ा डिफिकल्ट हो, क्वेश्चन सभी पेपर में आते हैं। ठीक है, चलिए बच्चों अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सिद्ध कीजिए कि आर में, देखिए क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, तो हिंदी वाले बच्चे ऊपर देख, हिंदी में देखिए और इंग्लिश वाले इंग्लिश में देखिए। क्वेश्चन सॉल्यूशन में हिंदी वाले को भी समझ में आएगा और इंग्लिश वाले को भी समझ में आएगा, ठीक है। तो इसलिए दोनों लैंग्वेजों में आपको क्वेश्चन लिखा हुआ है। अब क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सिद्ध कीजिए कि आर। <clears throat> अब इस पे ध्यान देना है बच्चों, यहाँ पे जो समुच्चय हम ए लेते थे तो ए हमारा कितना दे रखा है, आर। आर क्या है यहाँ पे, रियल नंबर लिए जाएँगे यहाँ पे, जिनको बोलते हैं वास्तविक संख्याएँ। तो यहाँ पे जो ए दे रखा है, अब ए आपका कैसा सेट है, अपरिमित है, परिमित नहीं है, ये फिक्स नहीं है, ये कभी खत्म होने वाला नहीं है, डॉट डॉट करके चलता है ये, ठीक है। और इसमें हर तरीका के नंबर आते हैं। अब ये जो समुच्चय आर दे रखा है और उसमें जो संबंध दे रखा है, ये जो देखो दोनों सेम हो गए लेकिन दोनों अलग है। ये हमारा क्या है, ये हमारा समुच्चय जिसको क्या बोलते हैं, सेट। और ये जो आर डिनोटेड है ये हमारा क्या है, संबंध। क्या है बच्चों, संबंध, रिलेशन। एक बार क्वेश्चन समझ में आ गया क्वेश्चन तो आंसर बहुत इजी हो जाएगा निकालना। तो सबसे पहले क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन में क्या दे रखा है, पूछ क्या रहा है। तो यहाँ पे ये जो आर दे रखा है ये आपका संबंध है और उस संबंध, सॉरी आर जो है वो क्या है, समुच्चय, और ये क्या है आपका संबंध। और संबंध इस टाइप का आना है कि आर में एलिमेंट आएगा ए कॉमा बी, और जिसकी कंडीशन दे रखी है, हर सवाल में बच्चों बताया जा रहा है आपको दो चीजों पर ध्यान देना है कि एक तो सम, समुच्चय देखना है कि किस टाइप का समुच्चय दे रखा है, दूसरा आपको देखना है कि जो आपके एलिमेंट आएँगे उन एलिमेंटों के बीच में क्या संबंध है। तो क्या होना चाहिए, पहला एलिमेंट या तो दूसरे वाले से कैसा होगा, छोटा होगा, और दूसरी कंडीशन क्या, उसके बराबर भी हो सकता है, ठीक है। तो इस कंडीशन को मतलब इस कंडीशन का यूज करके हम देख हम देखेंगे कि भाई हमारा स्वतुल्य संक्रामक या सम्मित है या नहीं। तो बच्चों आइए स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन इसका। देखिए तो यहाँ पे आर, अब पॉइंट हमारे क्या होते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट है, इनफाइनाइट आर में जो हमारा ये जो दे रखा है इसमें इनफाइनाइट पॉइंट होते हैं। इससे पहले सवाल में क्या था, फिक्स पॉइंट्स थे पाँच या छह, तो हम रोस्डर रूप में आसान था हमें निकालना। तो यहाँ पर रोस्डर रूप निकालने लगे तो डॉट डॉट करके कैसा बनेगा, इनफाइनाइट बनेगा। निकालना चाहो तो देखो इस टाइप से, या तो उसके बराबर या उससे बड़ा, तो एक एलिमेंट के लिए इनफाइनाइट नंबर बी के मान हो सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को आप जिस रूप में दिया रहता उसी रूप में सॉल्व करने की कोशिश किया करो। तो बात करते हैं जैसे स्वतुल्य।
स्वतुल्य में देखिए, फिर एक बार फिर बता रहा हूँ, बच्चों को दिक्कत ही कहाँ से आती है कि भाई क्वेश्चन स्टार्ट कैसे करें। जैसे स्वतुल्य की बात आती है तो स्वतुल्य में हमें एलिमेंट कहाँ से उठाना है? कहाँ से उठाना है? समुच्चय से। तो समुच्चय में जितने भी एलिमेंट होंगे, उन एलिमेंटों का खुद से एक क्या होना चाहिए? संबंध। तो यहाँ पे इन्फानाइट है तो हम इन्फानाइट थोड़ी दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे? माना स्मॉल ए या एक काम करिए, ए और बी में दे रखा, चलिए ए ले लीजिए। ए बिलोंग करेगा किसमें? कैपिटल ए, क्योंकि ये आर और ये आर सेम हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे जो आर दे रखा है, माना ए इज इक्वल टू कितना मान लोगे? आर. तो आप आर भी लिख सकते हो, आर की जगह क्या लिख सकते हो? ए। तो हमें क्या दिखाना है? हमें ये दिखाना है कि ए कॉमा ए बिलोंग करेगा किसमें? आर में। किसमें? आर में। तो यहाँ पे माना ए, ए रिप्रेजेंट कर रहा है हर एलिमेंट ए के लिए, जो कैपिटल ए में जितने भी एलिमेंट है सबके ही बात कर रहा है वो। तो ए के यदि ए ए में तो ए कॉमा ए बिलोंग करना चाहिए आर में। अब ये बिलोंग कब करेगा? जब इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। अब एक बात बताइए, ये सेटिस्फाई करेगा कब? जब आपकी कंडीशन ये दे रखी है और इसमें आपको condition A less than equal to B, या तो दूसरे का मान पहले वाले से कैसा होना चाहिए, बड़ा या उसके बराबर। तो खुद जानते हो आप, ए बराबर क्या ए नहीं हो सकता? खुद खुद के बराबर होता है नहीं होता? भाई ये बड़ा नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन कंडीशन उसने इक्वल की भी तो दे रखी है। तो कोई भी एलिमेंट, कोई भी एलिमेंट खुद खुद के कैसा होता है? बराबर। इसका मतलब ये दोनों बराबर है, तो इसका मतलब क्या हुआ? ए कॉमा ए जरूर बिलोंग करेगा किसमें? आर में। अब ए के स्थान पर आप कुछ भी लेके देख लीजिए, दो चार छह माइनस थ्री माइनस फाइव कुछ भी ले लीजिए। जैसे माइनस फाइव लेते हैं हम, तो क्या माइनस फाइव बराबर माइनस फाइव होगा या नहीं होगा? तो इसका मतलब क्या हो गया, माइनस फाइव और माइनस फाइव बिलोंग करेगा किसमें? आर में। तो आप कोई भी एलिमेंट आप आर से उठा लीजिए, कोई भी एलिमेंट आर से उठा लीजिए, तो उस एलिमेंट का खुद से क्या होगा बच्चों, संबंध बनना ही बनना है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारे जितने भी आर में एलिमेंट समुच्चय में होंगे तो वो इस कंडीशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई। इसलिए ये जो संबंध वाला जो आर है हमारा क्या हो जाएगा, स्वतुल्य। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट बात करते हैं हम, सेकंड हम बात करते हैं सममित, सिमेट्रिक। देखिए बच्चों, इसमें कोई लैंग्वेज का कोई मतलब आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि सॉल्यूशन में लैंग्वेज इंग्लिश हो या हिंदी, हमें बस कॉन्सेप्ट समझना है, ठीक है। इसलिए ये दोनों लैंग्वेज वाले बच्चों के लिए, जो इंग्लिश वाला उसके लिए भी सम, मतलब इम्पोर्टेंट है और हिंदी वाले के भी लिए क्या है, इम्पोर्टेंट है। अब बात करते हैं सममित। अभी सममित की कंडीशन बताई थी, इसमें क्या करना, स्टार्टिंग क्वेश्चन की यहाँ से होती है, माना ए कॉमा बी बिलोंग करेगा किसमें, आर में। इसमें स्टार्ट होता है आर से, तो आर से हमें क्या करना है बच्चों, एक एलिमेंट उठाना है, वो मतलब एक एक करके उठाते उठाया जाता है। तो माना हमने पहला एलिमेंट ले लिया, हमें क्या करना है, इसका उल्टा भी दिखाना है कि ये आर में है या नहीं। अब उल्टे की बात करें, जब ये आर में होगा तो इसका मतलब कंडीशन क्या कहती है, आर में तभी आप आओगे जब इस कंडीशन को फॉलो करोगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए का मान बी से कैसा हो सकता है, छोटा हो सकता है या उसके बराबर। ठीक है, हिंदी में बात करें तो इसे पूरा भी लिख सकते हो, ए का मान बी के बराबर या छोटा होगा, इसका मतलब यह है। बट इसका उल्टा, परंतु परंतु ए का मान, जब यहाँ पे इस कंडीशन से हमें पता चली ए का मान बी के बराबर है, या तो बराबर होगा या छोटा होगा, लेकिन हमें जो प्रूव करना है, हमें प्रूव करना बी कॉमा ए, उसके लिए हमें क्या चाहिए, या तो ऐसे लिख दीजिए या फिर लिखना चाहो तो पूरी तरीका से उसे ही लिख दीजिए, बी पहले लिखो इधर less than equal to A, बात वही है, ए इधर लिखोगे तो इनइक्वलिटी चेंज करनी पड़ेगी आपको। तो इसका मतलब क्या हुआ, बी ए के या तो बराबर है या ए से छोटा है, बट ऐसा पॉसिबल नहीं है। जैसे कि चार से बड़ा कितना है, पाँच, बराबर के लिए तो पॉसिबल है, वहाँ पे दिखा दिया आपको, और यहाँ भी, लेकिन जैसे ग्रेटर देन वाले क्वेश्चन चल जाएँगे, मतलब एलिमेंट आएँगे आपके कि चार से बड़ा पाँच है, और आप इसको फिर ऐसे नहीं लिख सकते। जब एक नंबर दूसरे से बड़ा है तो दूसरा नंबर उससे कैसा होता है, हमेशा छोटा ही होगा, बड़ा नहीं हो सकता। तो ए तो less than equal to B, but B less than equal to A not possible.
Not poly sorry not possible. इसका मतलब क्या हुआ, जब ए लेस देन बी है तो यहाँ पे ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर में। अब ये क्या हो गया, B comma A not belong करेगा आर में, तो इसका रेसिप्रोकल हमारा आर में नहीं आ सकता। अतः अब कोई भी नंबर आप ले सकते हो रैंडमली, कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। तो हमने तो यहाँ पे एक वेरिएबल लिए ए और बी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो आर है वो सममित भी नहीं है। तो यहाँ पे लिख दीजिए सममित नहीं है। क्या सममित नहीं है? क्या सममित नहीं है? संबंध, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम सिमेट्रिक, ठीक है बच्चों। अब बात करते हैं, थर्ड रह गया हमारा, थर्ड रह गया हमारा संक्रामक, ट्रांजिटिव। तो इसमें भी हमें ऐसे ही एलिमेंट लेने हैं। तो इसमें क्या कितने एलिमेंट चाहिए, दो। माना ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर में, इसका मतलब क्या हुआ, A less than equal to कितना, बी, तथा दूसरा एलिमेंट बी से स्टार्ट होना चाहिए, बी कॉमा सी बिलोंग कर रहा है आर में, तो इसका मतलब क्या हुआ, B less than equal to कितना, सी। तो हमको प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है, ए कॉमा सी भी बिलोंग करेगा, बिलोंग करेगा किसमें, आर में। अब वो तभी तो बिलोंग करेगा जब ए का मान सी से कैसा होगा, या तो इक्वल होना चाहिए या कैसा होना चाहिए, छोटा। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे ए का मान बी से कैसा है, या तो बराबर होगा या इससे छोटा। अब यहाँ पे ये जो बी से सी का मान क्या है, इससे या तो बराबर होगा तो इसके बराबर हो गया सी का मान भी, या फिर बी से बड़ा होगा। तो जब ए से बड़ा बी और बी से बड़ा क्या है, सी, तो इसका मतलब क्या हुआ, ए से बड़ा क्या होगा, सी होगा या नहीं होगा। जैसे कि बात करें हम, टू से बड़ा कितना, थ्री, और थ्री से बड़ा कितना, फाइव, तो इसका मतलब क्या हुआ, टू से बड़ा फाइव होगा या नहीं होगा। इक्वल में तो कोई दिक्कत ना हो। इक्वल जब आप यहाँ पे ए बराबर बी, बी, बी बराबर सी, तो इसका मतलब क्या हुआ, ए बराबर सी तो होगा ही होगा। बात करते हैं लेस देन और ग्रेटर देन की, तो आपके सामने एग्जाम्पल है, कोई भी आप नंबर लेकर देख सकते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, A less than equal to कितना हो सकता है, सी। दोनों कंडीशन इसलिए आती है बच्चों क्योंकि ये बराबर भी हो सकते हैं। जब ये बराबर हुए तो बराबर आएँगे और ग्रेटर देन है तो तब भी क्या आएँगे, ग्रेटर देन। इसका मतलब क्या हुआ, अतः ए कॉमा सी, कोई रैंडमली हमने ए और बी लिए हैं, ठीक है, आप कोई भी एलिमेंट इस टाइप के ढूंढ लीजिए और ये कंडीशन को फॉलो करेंगे तो वो ए कॉमा सी तो देगा ही देगा। तो ए कॉमा सी बिलोंग करेगा किसमें बच्चों, आर में। तो यहाँ पे क्या हुआ, तो हमारा ये आर जो है कैसा निकल के आ गया, संक्रामक। कैसा आ गया, संक्रामक। अतः आर संक्रामक संबंध होगा। तो इस क्वेश्चन में हमने देखा कि हमारा जो आर है स्वतुल्य भी है। सममित की बात करें तो हमने क्या देखा, सममित नहीं है। तीसरा हमने देखा संक्रामक, संक्रामक भी है। और क्वेश्चन देखिए लिखने में टाइम लगता है, बाकी हम क्वेश्चन स्टार्टिंग में भी बता सकते हैं, मौखिक रूप में भी बता सकते हैं, क्योंकि ये दूसरा नंबर पहले नंबर से कैसा बड़ा और कैसा हो सकता है, बड़ा बराबर भी हो सकता है, इक्वल भी हो सकता है। तो हमारी जो पहली कंडीशन थी स्वतुल्य की, उसमें क्या देखना पड़ता है कि खुद खुद के बराबर है या नहीं है। तो खुद खुद के बराबर की कंडीशन उसने दे रखी थी। दूसरी कंडीशन की बात करें, यदि ए से बड़ा बी है तो उल्टा तो प्रूफ नहीं हो सकता, दो, दो से बड़ा चार है तो चार से बड़ा दो नहीं हो सकता, इसलिए वो कौन सी कंडीशन सम्मित वाली नहीं हो सकती। संक्रामक की बात करें, ए से बड़ा बी, बी से बड़ा सी, तो इसका मतलब क्या, ए से बड़ा भी तो होगा सी, तो तीसरी कंडीशन इसलिए क्या हो जाती है, पास हो जाती है। तो एक बार देख लीजिए, इसके बाद में हम चलते बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसके ही जैसा एक क्वेश्चन और गया था, शायद क्वेश्चन नंबर टू था वो, जिसमें इसी टाइप से रखा था, तो उसमें कंडीशन थी बी स्क्वायर, जिसमें हमें दिक्कत आती थी कौन से में, संक्रामक में। तो इसमें भी सेम ऐसे ही आएगा। तो एक बार देखिए क्वेश्चन, जांच कीजिए कि क्या आर संबंध में जो आर दे रखा है उसके लिए समुच्चय कितना दे रखा है हमें, आर. ठीक है, आर हमारा वास्तविक संख्या जो माइनस इन्फिनिटिव से लेकर प्लस इन्फिनिटिव के बीच की सभी संख्याएं आएंगी इसमें। और आर हमें इस तरीका से देखा था क्वेश्चन में सेम वही है, स्वतुल्य, सममित और संक्रामक, ये तीनों ही आपको बतानी है। ठीक है, अब देखिए सॉल्यूशन की बात करते हैं हम इसमें। पहला, पहला चेक करते हैं हम स्वतुल्य।
रिफ्लेक्सिव। ठीक है, क्वेश्चन सेम है, ये इंग्लिश लैंग्वेज हिंदी लैंग्वेज में और ये कौन सी लैंग्वेज में, इंग्लिश में। ठीक है, अब रिफ्लेक्सिव में हमें क्या करना है, कोई भी एलिमेंट हम लेंगे किससे, संबंध संबंध में जो एलिमेंट है, जो ये एलिमेंट लेने हैं, तो पहला जो एलिमेंट है तो दूसरा एलिमेंट भी क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी हमारा क्या होगा, और वो भी बिलोंग किसमें करना चाहिए, आर में, तभी हम इसको क्या बोलेंगे, स्वतुल्य। तो ये जो एलिमेंट ए लेना है, ये किससे लेना है हमें, समुच्चय आर से। तो यहाँ पे माना, और यहाँ पे लिख लिया करो क्योंकि दोनों आर सेम होते हैं, तो यहाँ पे लिख दे करो माना ए बराबर आर, जो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, उसको किससे प्रदर्शित कर रहे हैं हम, ए से। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होगी आपको। माना ए बिलोंग कर रहा है किसमें, आर में। अब हमको दिखाना है कि ए कॉमा ए, यहाँ पे गलत हो गया, जो एलिमेंट हमें आर ए लेना है वो किससे लिया जाता है बच्चों, ए से, समुच्चय से लिया जाता है। अब हमको यहाँ पे दिखाना है कि ए कॉमा ए सभी ए, मतलब इस सम, समुच्चय में जितने भी एलिमेंट आएँगे उन सब की बात कर रहे हैं, ना कि एक ही एलिमेंट की, सब की बात करते हैं, तो वो बिलोंग करने चाहिए किसमें, आर में। अब यहाँ पे कोई भी एलिमेंट आप ले लीजिए, जैसे कि कोई नंबर वन ले लिया, टू ले लिया, थ्री ले लिया, फोर ले लिया, कोई भी ले लीजिए आप। माना <clears throat> ठीक है, ए इज इक्वल टू हम कुछ भी ले लेते हैं। देखिए करने को तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन कोई एग्जाम्पल लेके आपको मैं बताऊँगा तो आपकी समझ में बहुत जल्दी आएगा। यदि मैं ए का मान कितना ले लेता हूं, टू, तब टू कॉमा टू बिलोंग करेगा आर में या नहीं। देखिए बच्चों, टू कॉमा टू बिलोंग करेगा आर में या नहीं, ये बाद में बिलोंग करना ना करना तब की बात है जब ये इस कंडीशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई। अब यहाँ पे हमारा क्या है, ए की जगह कितना है टू और बी की जगह भी कितना है टू, बट कंडीशन हमारी ये कहती है कि जो पहला वाला है, जो पहला वाला है वो लेस देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, दूसरा वाला बी है, तो यहाँ पे बी अलग था, यहाँ पे हमारा बी की जगह कितना है टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री। तो देखिए टू की पावर थ्री का मतलब क्या होता है, आठ। तो ये क्या है, इससे एक कोई भी कंडीशन को मतलब फॉलो करना चाहिए नंबर, या तो लेस देन वाली को या फिर इक्वल वाली को। तो ये क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये बिलोंग कर रहा है। तो कहने का मतलब हमारा पूर्णांक जितने भी नंबर होंगे, पूर्णांक, अब हमने दो लिया है, आप एक लेके देख लीजिए, एक की घात तीन लिखोगे तो जब भी वन आएगा तो इक्वल आएगा। एक के बाद मैं दो के लिए दिखा दिया, तीन के लिए दिखाओगे, चार के लिए दिखाओगे, सबके लिए हमारा क्या होगा, सेटिस्फाई करेगा ही करेगा। लेकिन जैसे ही हम, ये तो पूर्णांक नंबर आ गए, जैसे ही हम, क्योंकि ए हमारा क्या है, ए हमने कहां से लिया है, आर से, तो आर जो होता है उसमें हमारे, उसमें हमारे क्या होते हैं, रेशनल नंबर भी आते हैं, जिनको हम बोलते हैं परिमेय संख्या। तो माना अब मैं यहाँ पे ए का मान यदि वन अपॉन फाइव ले लेता हूं, कितना ले लेता हूं, वन अपॉन फाइव। अब वन अपॉन फाइव लीजिए, वन अपॉन टू लीजिए, वन अपॉन थ्री लीजिए, कुछ भी ले लीजिए अपॉन वाला नंबर। तो जब हम, मैं यहां पे सॉल्व करता हूं कि वन अपॉन फाइव, या फिर ऐसे लिखिए, तब ए की जगह, इस कंडीशन पे ध्यान दीजिए, ए की जगह भी यही आना है, less than equal to B की जगह भी क्या आना चाहिए, ए, तभी तो हमारा क्या होगा, स्वतुल्य। अब यहाँ पे बी की जगह एक बटे पांच हो गया और एक बटे पांच की घात क्या आनी चाहिए, तीन। अब आप बताइए, तो यहाँ पे ये क्या आ गया, एक बटे पांच, एक की पावर थ्री एक, और ये कितना आ गया, एक सौ पच्चीस। अब आप बताइए कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। यहाँ पे ये fifth class, six class, seventh class में आपको सिखाया जाता है कि यदि आपका अंश सेम हो और हर में जो संख्या बड़ी होती है, जो संख्या हमारी हर में, हर की बात कर रहे हैं हम, हर में यहाँ पे 125 है और यहाँ पे कितना है, 5 है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी। लेकिन हमें कैसी चाहिए, कैसी चाहिए, ग्रेटर देन, तो इसका मतलब ये बात कैसी होगी, गलत होगी। कैसी होगी बच्चों, गलत होगी। तो जब ये गलत होगी तो इसका मतलब क्या हुआ, one one upon five comma one upon five not belong कर रहा है आर में। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि इधर तो हमारा पास हो रहा है, इधर क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमें पूर्णांक, हमारे परिमेय नंबर, अपरिमेय, जितने भी हमारे नंबर सबके लिए चाहिए हमें, क्योंकि हमारा जो संबंध है वो क्या दे रखा है, आर, वास्तविक संख्या है। तो जैसे ही हम अपॉन की तरफ चले तो हमारी ये कंडीशन कैसी हो रही है बच्चों, फेल हो रही है। अतः क्या, अतः आर क्या हुआ, स्वतुल्य नहीं, स्वतुल्य नहीं है। ठीक है बच्चों, बात करते हैं हम नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट पेज लेते हैं बच्चों, सममित, तो मैट्रिक।
अब इसमें बच्चों क्या चेक करना पड़ता है, यदि हमारा इस टाइप का एलिमेंट आर में है, ए कॉमा बी बिलोंग करेगा आर में, और कंडीशन को इस टाइप की को फॉलो करना चाहिए A less than equal to B की पावर थ्री, तो हमारा किसमें आएगा आर में, और इसका उल्टा बी कॉमा ए बिलोंग करना चाहिए आर में। यदि इस टाइप का है तो वो इस टाइप का भी मिलना चाहिए हमें एलिमेंट, तभी हमारा आर क्या कहलाता है बच्चों, सममित। ठीक है, अब अब इस तरीका से करने से अच्छा है अब आप चेक करिए, कोई भी आप रैंडमली कोई भी दो नंबर ले सकते हो, कोई भी। चलिए मैं लेता हूं, माना वन कॉमा टू बिलोंग करेगा किसमें, आर में। अब आप देख लीजिए क्यों बिलोंग कर रहा है, क्योंकि पहला वाला जो एलिमेंट है लेस देन इक्वल टू दूसरे वाले की क्यूब, दूसरे वाले के क्यूब, तो इसका मतलब दो की पावर थ्री का मतलब बच्चों कितना हो गया, आठ, एट हो गया ना। एट वन से कैसा हो गया, बड़ा हो गया, कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, नहीं कर रहा। अब हमें इसका उल्टा देखना है, Two comma one belong not belong बाद में करोगे, पहले यहाँ पे कंडीशन जरूर चेक कर लिया करो। पहला वाला जो एलिमेंट है कितना है, two less than equal to, यहाँ पे वन, वन की पावर थ्री लिखोगे तो वन की पावर थ्री कितनी भी हो, वन पे घात कितनी भी हो, पावर कितनी भी हो बच्चों, क्या आता है, वन ही आता है, तो दो से बड़ा नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या हुआ, ये कंडीशन कैसी होगी, गलत हो चुकी है, तो two comma one not belong करेगा आर में। अब आप कोई और भी एलिमेंट ले सकते हो। अब ये आपका होमवर्क है, इसे आप घर से चेक करना है। One comma three, one comma four, मतलब पहला एलिमेंट वन लोगे, दूसरा एलिमेंट आप कुछ भी ले सकते हो, अब आप चेक करके बताओगे। ठीक है, थर्ड बात करते हैं संक्रामक। संक्रामक ट्रांजिटिव, तो सेम वही है, क्यूब वाला क्वेश्चन है ये। इसमें कंडीशन किसकी है, क्यूब की। क्वेश्चन नंबर टू में कंडीशन क्या थी, स्क्वायर की। तो यहाँ पे भी आपको यही लेना है, आपको दो नंबर, दो एलिमेंट लेने आर से। तो यहाँ पे चलिए लेते हैं हम, सोचिए बच्चों, सोचिए कौन कौन हम एलिमेंट ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करते हैं, माना थ्री और थ्री के साथ में थ्री बाई टू, एक बार चेक करते हैं। तो यहाँ पे चेक करने का तरीका कैसे है कि पहला एलिमेंट जो भी है वो वैसे लिखोगे, less than equal to three upon two की पावर कितना आएगा, थ्री। तो यहाँ पे थ्री की पावर थ्री का मतलब क्या हो गया, कितना आएगा? ट्वेंटी सेवन और नीचे टू की पावर थ्री का मतलब एट, तो ये कितना आएगा? थ्री पॉइंट समथिंग आएगा। आएगा तीन से कैसा हो जाएगा? ज़्यादा। इसका मतलब कंडीशन हमारी को कैसे कर रहा है? सेटिस्फाई। इसका मतलब बिलोंग करेगा किसमें? किसमें बच्चों? आर में। अब यदि ये बिलोंग कर रहा है तो इसके जैसा थ्री बाई टू से स्टार्ट होने वाला एक और एल, एक और नंबर आपको देखना है, एक और नंबर आपको देखना है। तो ये तो आ गया तथा इसी से स्टार्ट होना चाहिए, तो इससे स्टार्ट होने वाला three by two, three by two. अब हमें ऐसा एलिमेंट देखना है, कैसा देखना है कि जो यदि ये नहीं है तो, यदि नहीं होगा तो यहाँ पे मैं यदि हम लेते हैं फोर, क्या लेते हैं? फोर, तो फोर के लिए थ्री, तो वो तो सीधा सीधा फोर की पावर थ्री, थ्री से कैसा होगा? बड़ा होगा। तो हम ऐसा एलिमेंट ढूंढते हैं कैसा कि जैसे suppose that six upon five, बिल्कुल छोटा रखना है, ये कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव आएगा। इससे इसमें डिवाइड करोगे तो बच्चों वन पॉइंट फाइव, तो इससे कैसा होना चाहिए? थोड़ा छोटा होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? छोटा। तो जब यहाँ पे ये बिलोंग करेगा नहीं करेगा उसके लिए हमें क्या करना है, पहले कंडीशन देखना है। यहाँ पे थ्री बाई टू आ गया, less than equal to six upon five की पावर कितना? थ्री। अब ये ग्रेटर है, है या नहीं, पहले ये चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए सिक्स की पावर थ्री का मतलब क्या हो गया, हैचिंग छत्तीस दो सौ सोलह होता है, और फाइव की पावर थ्री का मतलब कितना होता है? एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। और इसका मतलब कितना होता है? One point five. Three by two का मतलब, थ्री बाई टू का मतलब कितना हो गया? One point five, one point five. और यहाँ पे सिक्स अपॉन फाइव की क्यूब का मतलब अब यहाँ पे डिवाइड करके निकालना पड़ेगा, कितनी बार जाएगा? वन, वन, टू, फाइव, एक आ गया, और यहाँ पे नाइन पॉइंट लगा के कितना? जीरो। तो यहाँ पे देखिए फाइव से तो ज़्यादा जाएगा ही जाएगा। यदि यहाँ पे सेवन एट आठ दो एट से करके देखते हैं, आठ पंजे चालीस, आठ दूनी सोलह, ठीक है, तो ये ज़्यादा हो जाएगा, तो कितनी बार जाएगा? सेवन बार जाएगा। कितनी बार जाएगा? सेवन बार, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारी वैल्यू है, ये जो हमारी वैल्यू है, तो ये कितने के बराबर है? ये वन पॉइंट फाइव, और ये कितनी निकल के आ रही है?
तो ये इक्वल नहीं लगाओगे अब तो हमें एग्जैक्ट मान पता है, तो कितना है 1.7। तो इसका मतलब इस कंडीशन को क्या कर रही है ये, सेटिस्फाई, क्या कर रही है, सेटिस्फाई। तो हमें दो नंबर ऐसे मिल गए, three comma three by two belong करेगा आर में, ये भी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। Three by two comma six upon five ये भी बिलोंग कर रहा है आर में, ये भी बिलोंग कर रहा है बच्चों किसमें, आर में, क्योंकि ये भी हमारी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। हमें क्या देखना है, क्या ये और ये दोनों, ये और ये दोनों मिलकर जो संबंध बनाएँगे या कनेक्शन जोड़ेंगे वो भी हमारा आर में आएगा या नहीं, उसके लिए देखिए बच्चों, तो यहाँ से मैं इसे साफ कर रहा हूं। तो हमें क्या दिखाना है इन दोनों का, तब three comma six upon five, three comma six upon five, three upon six upon five belong करेगा या नहीं, उसके लिए क्या करना है, क्योंकि अब नहीं करेगा तो नॉट बिलोंग कर देंगे, और यदि करता है तो बिलोंग छोड़ देंगे। उसके लिए आपको ये चेक करना पड़ेगा कि पहला वाला जो आपका एलिमेंट है वो दूसरे वाले क्यूब, दूसरे वाले के क्यूब का है, छोटा है या बड़ा है। तो अभी हमने मान निकाला था, कितना आया था इसका, 1.7 समथिंग आया था, ठीक है। तो ये तो क्या हो गया, क्या हो गया, ये गलत हो गया, क्योंकि 1.73 से कैसा बड़ा नहीं हो सकता। इसका मतलब ये क्या, क्या हो गया, गलत। तो हमारा जो ये जो एलिमेंट है, या तो पहले इसे लिख लीजिए, इसे दिखा दीजिए, फिर इसे लिख दीजिए, और नहीं तो यहाँ पे तब इतना नॉट बिलोंग टू इतना, क्योंकि कंडीशन आपके सामने है। अतः देखिए हमारे पास इनफाइनाइट नंबर है, सारे नंबरों के लिए हमारी कंडीशन पास हो रही है, बट यदि एक नंबर के लिए भी फेल होगी तो पूरी कंडीशन क्या होगी, फेल ही रहेगी वो। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे किसी के लिए पास हो, लेकिन हमने एलिमेंट इस तरीका के निकाल लिए जिनके लिए ये कंडीशन फेल हो रही है। अतः आर संक्रामक नहीं होगा, अतः आर संक्रामक नहीं होगा। तो हमने क्या देखा था अभी पीछे, हमारे में क्या था, स्वतुल्य नहीं था, स्वतुल्य नहीं था, ठीक है। उसके बाद में सममित भी नहीं था, तीसरा हमने देखा संक्रामक भी नहीं है। तो आर जो है आपका जो संबंध दे रखा है वो रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है, ठीक है। तो बच्चों इसमें क्या हुआ, तीनों कंडीशन आपकी क्या होगी, फेल हो चुकी है। तीनों कंडीशन आपकी क्या होगी है, फेल हो चुकी हैं।
ठीक है, तो तीनों कंडीशन कैसी होगी, फेल होगी। तो हमें इसी तरीका से क्वेश्चन करने हैं। तीनों कंडीशन चेक करने का तरीका, लिखने का तरीका सब आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। इसी तरीका से आप देखिए आपके एनसीईआरटी जो बुक है उसके एग्जाम्पल करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, प्रीवियस जो क्वेश्चन जो पिछले अभी मैंने कराए हैं वन टू, उन्हें रिपीट करिए। जितना इसे जितनी बार आप पढ़ोगे, रिवाइज करोगे, ये टॉपिक उतना ही आपको आसान लगने लगेगा। फर्स्ट टाइम में मोस्टली सभी बच्चों को क्या होता है, ये ऐसा लगता है कि भाई कैसा टॉपिक है, और जिसे फिर बच्चे अपने दिमाग में फीड कर लेते हैं कि ये तो बहुत हार्ड टॉपिक है, लेकिन आप भी देख रहे होगे इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, बहुत ईजी है। तो बच्चों आप इसी तरीका से करते रहिए, डेली का वर्क डेली करिए, अपने नोट्स बनाइए, ठीक है। और इससे आगे के नेक्स्ट क्वेश्चन हम कराएंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, बहुत कोशिश करते करते भी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, क्योंकि पहले चैप्टर में क्वेश्चन ही इस टाइप के हैं। इसके बाद में next chapter number two three चलेगा तो वहाँ आपको बहुत अच्छा लगेगा, अच्छा फील होगा और वीडियो भी ज़्यादा लंबी नहीं जाएंगी, ठीक है बच्चों। इसी तरीका से हमारे चैनल में बने रहिए। Thank you for watching.